हेलो एवरीवन, welcome करती हूँ Preeto Ki Easy Recipes में। तो आज मैं लेकर आई हूँ जो सबसे ज़्यादा पसंद की जाती है, वो भी पाँच मिनट में gulabjamun, एकदम सॉफ्ट, स्पंजी और फटाफट से बनके तैयार भी हो जाता है। तो आज मैं ना रेडीमेड Gits Gulab jamun बनाऊँगी, जो आप पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हो और बहुत इजी तरीका है। और सबसे अच्छा ख़ास बात ये होता है कि ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए, यहाँ पे हमारे पास एक पैकेट Gits Gulab jamun का पैकेट पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो आज बनाते हैं, बहुत इजी तरीका शेयर करेंगे, आपको आसान लगेगा बनाने में। तो यहाँ पे हमने एक बाउल में निकाल लिया है, ये 200 ग्राम के करीब होगा। और मैं जब भी मुझे फटाफट से gulabjamun बनाना होता है तो मैं यही मंगाती हूँ। अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक चम्मच मलाई डालेंगे। मलाई से ना खोए का काम करता है, इसलिए मलाई ज़रूर डालें अगर है तो। और दूध हमने लिया है रूम टेम्परेचर, यानी कि नॉर्मल, ना बहुत ठंडा ना बहुत गर्म। और इसके बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा दूध डाल के गूँथ लेंगे। आप चाहे ना इसमें गर्म पानी से भी गूँथ सकते हो, बट अगर दूध से गूँथेंगे ना तो बहुत ही अच्छा लगता है, मतलब इस, इसका जो खोए वाला स्वाद है ना एकदम वैसे लगता है। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसको गूँथूँगी। बहुत लोगों को क्या होता है ना, पैकेट वाले जो gulabjamun होते हैं ना, उनको बनाना बड़ा डिफ़िकल्ट लगता है, लेकिन बहुत आसान है, बस फटाफट से पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हो। तो देखिए, हमने थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा दूध डाल के इसको गूँथ लिया है। और हाँ, एक चीज़ का और ध्यान रखना है, इसको मतलब टाइट नहीं गूँथना है, थोड़ा सा गीला ही गूँथना है, क्योंकि जब हम इसको ढक के रखेंगे दस मिनट बाद ना, तो ये फूलता है। और उसके बाद जब ये फूल जाता है, सॉफ्ट हो जाता है, तो इसकी जो लोई होती है ना बहुत अच्छे से बनती है। तो आप इसको ढक के रख दीजिए पाँच से दस मिनट तक, ताकि अच्छे से मुलायम हो जाए। अब चलिए सीड़ा बनाते हैं, यानी कि चाशनी। तो यहाँ पे हमने एक पतीला लिया है और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे एक कप चीनी, यानी कि 200 ग्राम gulabjamun में हम डालेंगे यहाँ पे एक कप चीनी, क्योंकि चीनी ज़्यादा डालेंगे नहीं, सीड़ा जो बचता है ना वो फेंकता है। तो यहाँ पे हम दो कप पानी डालेंगे, एक कप चीनी में दो कप पानी। और इसके बाद इसको हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे करके चाशनी को आ, मतलब पकाएँगे। यानी पकाने का मतलब ये है ना कि मतलब ज़्यादा इसको चाशनी नहीं बनाना है, तार जैसे नहीं बनाना है, बस हल्का सा इसको खौला लेना है। बस जैसे हल्की सी एक तार की चाशनी बनने लगे ना, तो समझ जाओ आपका ये चाशनी तैयार। तो मैंने इसको जो है मीडियम टू हाई फ्लेम करके इसको जो है लगातार चला के, और देखिए ये घोल जो है तैयार हो गया है। और इधर हमारा जो है ये आटा भी सेट हो गया है। और इसका मैं बना लेती हूँ क्या बोलते हैं, gulabjamun. तो देखिए बहुत सॉफ्ट आटा गूँथना है, टाइट नहीं गूँथना है। अगर टाइट गूँथेंगे ना तो आपके जो लोई होएंगे ना, मतलब गोल गोल जो बॉल बनाएंगे वो चिटके चिटके से रह जाएंगे। और जब आप उसको फ्राई करोगे ना तो वो उसके बाद फ्राई करने के बाद जब सीढ़े में डालेंगे तो वो चिटका चिटका मतलब फट जाएगा। तो ध्यान रखना है, थोड़ा सा मुलायम ही गूँथना है और इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट पर ज़रूर रखें। अब क्या करेंगे, इसको छोटे छोटे लोई बना लेंगे, जैसे साइज आपको चाहिए, छोटा बड़ा gulabjamun जैसे आपको बनाना है। तो यहाँ पे हमने छोटी छोटी लोई बना लिया है और हल्का सा हाथों में लगाएंगे घी या तेल जो भी हो, और उसके बाद इसको खूब चिकना कर कर के छोटे छोटे बॉल बना लीजिए। ये देखिए एकदम मतलब हाथों से रगड़ रगड़ के चिकना करके और छोटे छोटे बॉल बना लीजिए। तो जब चिकना चिकना रहेगा ना तो फ्राई करने में आसान रहेगा। तो ये देखिए हमने बना लिया है। इधर सीढ़ा हमारा बहुत अच्छे से चाशनी पक चुका है, हमने ज़्यादा देर तक नहीं पकाया है। और अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा केसर। केसर से कलर बहुत अच्छा आता है और थोड़ी सी मतलब इसमें खुशबू भी होती है ना, तो वो बहुत अच्छा लगता है। है तो डाल दीजिए, नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने देखिए चाशनी मेरा तैयार हो गया है और मैंने उतना ही बनाया है कि जितना मेरा यूज हो जाए, फेंकने की ज़रूरत ना पड़े। देखिए यहाँ पे बस हल्का सा चट चट हो रहा है, समझ आइए कि आपका ये चाशनी बनके तैयार। अब इसको हम अलग रख देते हैं, गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। और ये देखिए यहाँ पे हमने ढेर सारे गोले बना लिए, यानी कि 200 ग्राम Gits में आटे के जो है आपके 30 से 35 मतलब gulabjamun बनके तैयार होता है। तो यहाँ पे देखिए सीढ़ा एकदम बहुत अच्छे से कलर भी आ गया है, हमने जो केसर डाल दिया है। अब इसको हटा लेते हैं और यहाँ पे अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो हमने छोटी सी कढ़ाई का यूज़ किया है, तेल भी ज़्यादा नहीं लिया है। और तेल को पहले चेक कर लेना है, तेल एकदम ना हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं, क्योंकि ये जैसे डालेंगे वैसे ये जल जाएगा, बहुत जो है ये सॉफ्ट होता है। तो आप एक बार एक गोले को डाल के चेक कर लीजिए इस तरह से, और जब परफेक्ट आपका फ्राई हो रहा है ना तो समझ जाइए कि तेल अच्छे से रेडी है। और उसके बाद आप डाल दीजिए। तो ये देखिए हमने एक साथ जो है 8 से 10 गोले डाल दिए हैं। और ये देखिए, और जैसे जैसे इसको तेल में डालेंगे ना ये फूलता जाता है, बड़ा बड़ा होता जाएगा और चाशनी में डालेंगे तो और डबल हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से जो है हमने इसको धीमी आंच पे फ्राई कर लेना है, क्योंकि ज़्यादा तेज़ करेंगे तो ये जल भी सकता है। तो ये देखिए हमने जो है कर लिया है। अब क्या करेंगे, दूसरा डाल देंगे। तो दूसरा भी हमने डाल दिया है।
और ये जैसे जैसे साइज़ से ना फूलता है वैसे वैसे बड़ा होता जाता है, तो इसलिए छोटे छोटे गोले बनाएंगे तो सही लगेगा। और देखिए हमने इसको चाशनी में डाल दिया है। और चाशनी को ना बहुत ज़्यादा गर्म चाशनी में नहीं डालना है, हल्का सा गुनगुना रहे तब उसके बाद डालें, नहीं तो बहुत जल्दी से सॉफ्ट हो जाता है ना, तो ये मतलब बिखर जाता है। तो बस चाशनी हल्की सी गर्म रहे। और इधर देखिए हमने इसको धीमी आंच पे हमने इसको जो है उलट पलट के इसको सेक लेना है। और इसका जो है हमने थोड़ा सा इसको ना ज़्यादा फ्राई कर दिया है, क्योंकि आपने देखा होगा जो gulabjamun एकदम काले वाले होते हैं ना, ऐसे ही होते हैं। और इसको हमने धीमी आंच पे बहुत ज़्यादा मतलब फ्राई कर दिया। तो ये देखिए इसको भी हम डाल देंगे और अच्छे से जो है चाशनी में मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए बस पाँच मिनट का काम है और मुझे बहुत अच्छा लगता है। हमारे यहाँ ना पार्टी वार्टी में ना, छोटी मोटी पार्टी में हम लोग खुद ही gulabjamun बनाते थे, क्योंकि बहुत इजी है मिठाई और बहुत अच्छी लगती है खाने में। और अभी आपको एक दिखाते हैं, बहुत सॉफ्ट है, बहुत अच्छी है और सबसे ख़ास बात है बहुत जूसी है। ये देखिए, तो आप पाँच मिनट में बहुत सारे रसगुल्ला बनाकर तैयार कर सकते हो gulabjamun. तो ये मेरा पैकेट का gulabjamun आपको कैसे लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में। बाय बाय।